डॉक्टर साहब, आपने एक मर्तबा भारत में या फिर कहीं अपने बयान में इस प्रकार बताया था कि जो श्रुति और जो स्मृति जो शास्त्र है तो उसमें से ज़्यादा बेहतरीन वो है कि आप श्रुति जो शास्त्र है उनको फॉलो करें, that's mean Vedas को फॉलो करें। But I am following Shrimad Bhagavad Gita because जब अ, हमारे मानना है कि जब भगवान श्री कृष्ण आए तो उन्होंने ये बताया कि जो लास्ट जो बुक है वो भगवान का गीत यानी श्रीमद् भगवद गीता है, तो उसको मैं फॉलो करता हूँ। तो आपके मुताबिक जिस तरीके से आप कहते हैं कि नहीं आप वेदास को फॉलो करें, तो मेरा आपसे ये क्वेश्चन है कि आप भी जैसे एज अ मुस्लिम आप हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो लास्ट बुक है, जिनका उनका मानना है कि उनके ऊपर वो वही आई हो पूरी दुनिया उम्मत के लिए जो क्या बोले रह-, रहमत का वगैरह ये है जो, तो आप कुरान मजीद को फॉलो करते हैं, तो आप अगर खुदा की लास्ट बुक फॉलो करते हैं तो एज आप परफेक्ट है, और अगर मैं ऐसा करता हूँ श्रीमद् भगवद गीता को फॉलो करता हूँ तो आप कहते हैं कि इम्परफेक्ट है।
भाई लक्ष्मण का बहुत अच्छा सवाल है। वो कहते हैं कि मैंने तकरीर में इंडिया में कहा हूँ कि हिंदुइज्म में दो किस्म की किताबें हैं, श्रुति और स्मृति। श्रुति मतलब जो भगवान की तरफ से डायरेक्ट आती है और स्मृति मतलब इंसानों की लिखी। ये दोनों में से श्रुति जो भगवान की तरफ आती है, जो भगवान की तरफ से आती है, वो ऊंची किताब है। अगर श्रुति और स्मृति में टकराव है तो हम फॉलो करेंगे श्रुति, भगवान की किताब, ना कि स्मृति जो इंसान की किताब। भाई साहब सवाल पूछते हैं कि मैं फॉलो करता हूँ भगवत गीता जो आखिरी किताब है, आप फॉलो करते हैं कुरान जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी किताब है, तो फ़र्क क्यों? भाई साहब आपको थोड़ी गलतफहमी है, कुरान मजीद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किताब नहीं है।
अल्लाह की किताब है, सॉरी
बिल्कुल सही, छोटी गलती है, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो अगर मैं हिंदू से कहूँ भगवान से तो क्या आएगा, श्रुति में आएगा। हम कहते हैं अल्लाह का कलाम। अगर अल्लाह के कलाम और रसूल के बातों में हम कहते हैं हदीस में टकराव है, तो हम फॉलो करेंगे कुरान को। सही अल्लाह की, अल्लाह के रसूल की किताब हदीस और कुरान में कभी भी टकराव नहीं होगा। लेकिन कभी-कभी हदीस ज़ईफ़ भी होते, मौजू भी होते, अगर टकराव है तो हदीस सही नहीं हो सकती। तो लेकिन कुरान और हदीस दोनों का हमें फॉलो करना चाहिए, लेकिन हायर लेवल पे है कुरान।
सर, जिस, जिस तरीके से जो स्मृति शास्त्र है, स्मृति का मतलब सिमरन करना, याद करना, ठीक है, जो याद किया हुआ। तो अगर मैं आप, आपके ही परसेप्शन से बात करूँ तो जो कुरान मजीद है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही आई, तो वो, वो याद करते थे फिर वो सुनाते थे, तो आप भी एक तरीके से स्मृति शास्त्र फॉलो करते, ये मेरा क्वेश्चन है।
नहीं, हम दोनों को याद करते हैं, हदीस को भी याद करते हैं, कुरान को भी याद करते हैं। लेकिन याद करने में हम जानते हैं कि कुरान मजीद अल्लाह का कलाम है। कई मिसालें, कई प्रूफ है। मैं लेक्चर दिया हूँ, is the Quran God's word. याद हम दोनों को करते हैं, याददाश्त से साबित नहीं कर सकेंगे तो सही हो ही नहीं सकती। सही हदीस के भी कोई मुहद्दिस है, वो बोलेंगे मैंने सुना इनसे, फलाना से, फलाने से, फलाने से, फिर जाएगा साबा इनके पास, फिर जाएगा साबा के पास, फिर जाएगा अल्लाह के रसूल के पास।
दो
उसी तरीके से कुरान मजीद में भी मैंने सीखा मेरे वालिद से, मेरे वालिद ने सीखा उनके उस्ताद से, जाएगा जाएगा फिर जाएगा साबा के पास, साबा से जाएगा अल्लाह के रसूल के पास। आप समझ रहे ना? तो दोनों का याद करने का तरीका सेम है, लेकिन एक है अल्लाह की किताब, एक है रसूल का कहना और रसूल के अमाल, उसे कहते हैं हदीस। तो दोनों में फ़र्क है, दोनों याद की जाती है, आप समझ रहे ना?
समझ रहा हूँ, समझ रहा हूँ।
लेकिन एक है अल्लाह के तरफ से, एक है रसूल के तरफ से।
तो सर इसी तरीके से जो हमारी जो किताब है श्रीमद् भगवद गीता, वो भी जैसे आप जो फर्स्ट प्रायोरिटी जो आपकी कुरान मजीद है, तो इसी तरीके से हम भी जो स्मृति में जो परफेक्ट जो वन है उसको श्रीमद् भगवद गीता समझते हैं।
जानता हूं मैं, लेकिन आप कोई भी हिंदू स्कॉलर से पीछे उससे पूछिए श्रुति ऊंची है क्या स्मृति, वो कहेंगे श्रुति।
भगवद गीता जैसे सर श्रुति शास्त्र में भी आ सकता है, क्योंकि अगर वेदास के मुताबिक जो हमारे श्री कृष्ण है वो भगवान के अवतार है, तो भगवान ने जब खुद भगवद गीता को बोला तो वो फिर स्मृति में कैसे काउंट होगा?
वो आपके पंडित से पूछिए। भगवत गीता, भगवत गीता महाभारत का एक पार्ट है,
Yes, I know, I know, I am the follower Prabhupada
बराबर। आप स्वामी प्रभुपाद, स्वामी प्रभुपाद की गीता पढ़ चुका हूँ मैं, ट्रांसलेशन पढ़ चुका हूँ मैं, तो वो भी, और मेरा उनसे जो श्री कृष्ण जो है, Shri Krishna mission ISKCON, ISKCON, yes yes, उनसे मेरा one two one discussion भी हो चुका है।
ji ji ISKCON, yes, debate,
मैं डिस्कशन कहता हूँ, आप डिबेट करो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, समझे ना।
sorry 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 sir, sorry.
उन्होंने भी माना क्या ये श्रुति है,
श्रुति है ना, श्रुति,
श्रुति ने सॉरी वो माना स्मृति है, लेकिन क्या कहते स्वामी, स्वामी प्रभुपदा क्या कहते वो, Bhagavad Gita is the nectar of Veda.
नो प्रभुपादा, यस Yes yes,
Nectar, nectar of Veda मतलब वेद का निचोड़।
वेदा का पका हुआ फल।
भाई साहब आप बात करेंगे, मैं बात करेंगे।
सॉरी सर, सॉरी
आपने सवाल पूछा, मैंने पूछने दिया, जवाब मैं दूं या आप दूं?
जी जी, आप देंगे ज़रूर।
आप सुनेंगे जरा। तो स्वामी प्रभुपदा कहते हैं, वो कहते हैं कि वेद जिस तरीके से गाय है, वेद गाय है, उसका दूध निकालते वो है भगवत गीता, बराबर। वो कहते मैं मानू नहीं मानू अलग बात है। तो मैंने उनसे कहा, एक होती है स्मृति जो भगवान की तरफ से है, एक है इंसान की तरफ से लिखी गई किताब। भगवान से लिखी गई किताब का निचोड़ एक इंसान लिखे तो क्या भगवान की किताब से अच्छा हो सकता है? और जवाब है नहीं।
नहीं, बिल्कुल नहीं हो सकता।
अगर भगवान की किताब कुरान मजीद है, एक इंसान उसको समराइज करके लिखेगा, कोई भी तर्जुमा कुरान का, कुरान का एक फीसद भी नहीं है।
तो तर्जुमा है वो इंसान के तरफ से। Quran is the most untranslatable book in the world, क्योंकि कुरान इतनी महान किताब है, इंसान जब तर्जुमा करता है कोशिश करता है कि उसका ग्लिम्स दे। तो कोई भी ये नहीं कह सकता है कुरान का तर्जुमा कुरान से बेहतर है, हो ही नहीं सकता है। तो जब मेरा बहस हुआ इस्कॉन ने बोला डॉक्टर साहब आप बिल्कुल सही कहते हैं, लेकिन ये हमारा मानना है। तो मैंने उनसे कहा अगर वेद कॉन्ट्रडिक्ट करे भगवत किसमें मानेंगे? वेद में ही मानना चाहिए आपको। कॉन्ट्रडिक्ट नहीं किया तो अलग बात है, आप समझ रहे? तो Veda is the highest book, सबसे ऊंची बुक वेद है। वेद के बाद आते उपनिषद। स्मृति में, स्मृति में सबसे ऊंची है भगवत गीता, स्मृति में, बट श्रुति से ऊंची नहीं है।
सर
अगर कुछ लोग मानते हैं श्रुति से ऊंची है, वो उनकी गलतफहमी है, मैं क्या करूं? आप समझ रहे ना? अगर कोई गलतफहमी से मानता है मैं क्या करूं? ये है हिंदू स्कॉलर्स का कहना, मेरा कहना नहीं। तो एक आदमी गलत सोचता है, उसकी सोच है, आप समझे? बट चाहे श्रुति में मानो, भगवत गीता में मानो या वेद में मानो, भगवत गीता में भी लिखा है चैप्टर नंबर 6 वर्स नंबर 20 में, those who are those, मैं कहता हूं बाद में आप देख लीजिए,
अच्छा अच्छा बोले।
those who are entangled with material things they worship demigods. Chapter number 7 verse number 18, 19, 20 खोल के देख लीजिए, आपके प्रभुपाद की ट्रांसलेशन है ये।
यस
क्या those who worship demigods they will go to the demigods, they are materialistic people. और ये वर्ड मटेरियलिस्टिक ट्रांसलेशन है स्वामी प्रभुपाद का संस्कृत से।
तेरह सर, अ, ये चैप्टर नंबर 9 है, सॉरी वर्स नंबर 25, यान्ति देवा व्रतान देवान पित।
वो नहीं, वो नहीं, आप चैप्टर नंबर 7 देखिए। आप क्यों 9 खोल रहे? आपको 7 और 9 में फर्क लगता है क्या? ये अच्छी बात है, मैं 7 कोट करूँ, आप 9 में जा रहे।
Yes, but I am not the worshipper of demigods. Demigods are different.
अब मैं आपको कहा क्या, मैंने जो बोला सही है क्या नहीं? देखो ना, तो क्यों, क्यों, तो क्यों आप लोग को दूसरी जगह लेके जा रहे?
जी एकदम परफेक्ट है। नहीं नहीं सर।
मैं भाई साहब, भाई साहब, लक्ष्मण भाई, कम से कम हक का साथ तो दो। मैं कोट कर रहा हूँ चैप्टर नंबर 7, आप बोलते चैप्टर नंबर 9। मेरे पास कोई किताब नहीं, मैं दिमाग से बात कर रहा हूँ, बराबर? तो आप अगर मैं 7 कोट करूँ, आप मुझे नहीं नहीं डॉक्टर साहब चैप्टर नंबर 9। अरे भाई, मैं भी, मैं भी, मैं भी भगवत गीता का स्टूडेंट हूँ, बराबर ना?
ओके
मैं स्वामी प्रभुपादा नहीं हूँ, लेकिन मैं भी स्टूडेंट हूँ ना, हूँ क्या नहीं?
यस,
मैं मेरे दिमाग से कोट कर रहा हूँ, बराबर ना? तो आप, मैं जब चैप्टर 7 कोट कर रहा हूँ, आप चैप्टर 9 में क्यों जा रहे? उस
बट मुझे लगा कि आपने वो जो, जो श्लोक जो कॉट किया ना कि जो भूतों की पूजा करते भूतों के पास जाएंगे, पितरों की पूजा करने, यान्ति देव व्रतान देवान पितृ यान्ति पितृव्रता भूत यान्ति भूतेज्य यान्ति मत यज्ञो विपाम, जो मेरे भक्त है वो मेरे पास आएंगे।
बराबर, बराबर। लेकिन वो चैप वो बिल्कुल सही। तो ये
तो इसलिए, इसलिए ना हम भूतो ना प्रेतो ना प-, क्या बोलते हैं कि जो पितृ है, जो मेरे एंसेस्टर है, उनकी पूजा ना करते हुए, ना डेमीगॉड्स की भी पूजा ना करते हुए, तो भगवत गीता कहती है कृष्ण की पूजा कर।
तो आप मानते हैं कि बुत परस्ती गलत है, मानते हैं आप?
नो, कृष्ण की मूर्ति रखना भगवत गीता के मुताबिक परफेक्ट है। चैप्टर नंबर 12, जब अर्जुन ने पूछा कि मैं किसकी पूजा करूं, तो भगवान ने चैप्टर नंबर 12 दूसरे श्लोक में बताया कि अगर कोई मेरी साकार रूप की पूजा करता है तो वो मुझे अत्यंत प्रिय है। तो इसलिए मैं भगवत गीता को फॉलो करता हूँ।
उसका मतलब भगवत गीता में कॉन्ट्रडिक्शन है। अभी आपने कहा कि भगवत गीता में लिखा है बुत परस्ती खराब है, नहीं?
मैंने नहीं कहा सर।
अरे आपके, आपके स्वामी प्रभुपादा ने कहे चैप्टर,
डेमीगॉड्स की पूजा करना अनइंटेलिजेंट मैन है। I am not follow, following demigod, sorry, only Krishna. Krishna को फॉलो करता हूँ। मोनोथिज्म, पॉलीथिज्म नहीं, सबको मैं भगवान नहीं मानता, सिर्फ एक को मानता हूँ। सॉरी।
आप, आप अगर डेमीगॉड का नीचे फुटनोट में पढ़ेंगे उसमें लिखा है आइडल वर्शिप ऑल्सो।
यस, मैं डेमीगॉड्स की वर्शिप नहीं करता ना।
आइडल की वर्शिप करते क्या नहीं?
आइडल के मुताबिक, आपके मुताबिक आइडल है कि एक मूर्ति बनाना, बट मेरे मुताबिक आइडल है कि कृष्णा का जो स्वरूप।
मैं आपके मुताबिक नहीं चलने वाला हूं, मैं सिर्फ पूछ रहा हूं।
जी जी सर।
अभी हम बहस नहीं करें, बराबर? ये डिबेटिंग टाइम नहीं है।
अच्छा सर, सॉरी,
आप अगर बीच में दखल अंदाजी नहीं करेंगे तो लोग समझेंगे।
चलिए ठीक।
आप ये मानते हैं कि डेमीगॉड की पूजा करना, आप करते क्या? मैं बात ही क्या कर रहा हूं, मैं क्या कर रहा हूं?
मैं डेमीगॉड्स की पूजा नहीं करता।
गिल्टी, गिल्टी। भाई साहब, मैंने आपको मौका दिया सवाल पूछने का, आप मुझसे डिबेट करना चाहते क्या?
जी सर। नो सर,
तो ये रूल को तोड़ना सच अच्छी बात है। आप हमारे रूल को तोड़ कर तोड़े क्या नहीं?
नहीं नहीं सर, अभी आप बोले मैं सुनूंगा।
नहीं तोड़ रहे क्या? हाँ क्या नहीं? तोड़ रहे क्या नहीं?
नहीं
और मैं तो माशाल्लाह सब्र कर रहा हूँ क्योंकि मेरा गैर मुस्लिम भाई मेरे सामने खड़ा है, मेरा हिंदू भाई सामने खड़ा है। मुसलमान होता वही भाई, मुसलमान होता था ना, मैं बोलता था हट जा भाई, क्योंकि तुम मेरे गेस्ट ऑफ ऑनर है। मैं सब्र कर रहा हूँ, मैं आपकी इज्जत कर रहा हूँ, लेकिन इज्जत करने का मतलब नहीं कि आप सब लोग का टाइम, हजारों लोग हैं इधर, बराबर ना?
जी सर।
मैं तो खाली वेद के बारे में कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ भगवत गीता के बारे में। अगर भगवत गीता और वेद में टकराव है, वेद में लिखा है श्वेताश्वतर उपनिषद chapter number 4 verse number 19, ना तस्य प्रतिमा अस्ति। यजुर्वेद chapter number 32 verse number 3, ना तस्य प्रतिमा अस्ति। प्रतिमा मीन्स अक्स, ट्रांसलेट करेंगे तो हो जाता है फोटोग्राफ, पेंटिंग, आइडल, स्टैच्यू। ना तस्य प्रतिमा अस्ति, वो खुदा, वो भगवान की कोई प्रतिमा नहीं, कोई फोटोग्राफ नहीं, कोई पेंटिंग नहीं, कोई पिक्चर नहीं, कोई आइडल नहीं, कोई स्कल्पचर नहीं। अभी मैं कोट कर रहा हूं वेदा। अगर वेदा और और भगवत गीता में टकराव है तो हिंदू मजहब के हिसाब से आपको फॉलो करना चाहिए वेद। आप नहीं करते, मैं क्या करता हूँ? मैं जबरदस्ती नहीं कर सकता हूँ।
जी सर, मैं भगवत गीता फॉलो करता हूँ।
इसको करो ना, आपको जिसको फॉलो करने का करो, लेकिन मैं तो आपको बोल सकता हूँ ना, क्या मैं जानता हूँ इल्म के बारे में।
चलिए सर, समझ गया।
आपको भगवत गीता को फॉलो करने का है, स्वामी प्रभुपाद को फॉलो करने का है, स्वामी प्रभुपाद को पूछने का है, मैं थोड़ी रोक सकता हूँ। मैं खाली कह सकता हूँ क्या ये आपके किताब में लिखा है, आपको फॉलो करने का फॉलो करो, मत करने का मत करो। क्योंकि कुर-, कुरान में लिखा है ला इकराहा फिद्दीन, दीन में कभी भी किसके साथ जबरदस्ती नहीं कर सकते। मैं आपसे बात कर सकता हूँ, माने तो अच्छी बात, नहीं माने तो मैं कहूँगा नो प्रॉब्लम, मैं आपसे झगड़ा नहीं करूँगा, बराबर ना?
Thank you no thank you.
आप जाके फिर से तहकीक करो, बराबर ना?
चलिए सर, ठीक है।
आपके मेरा क्राइटेरिया क्या है, कोई मुझसे डिबेट करना चाहता है तो मेरे टक्कर का लेकर आओ। लोग बोलेंगे अरे बच्चे से डिबेट कर रहा है ज़ाकिर, मेरी भी इज्जत है ना भाई, है क्या नहीं मेरी इज्जत?
नहीं सर, आपको मैंने सुना है, आप बहुत अच्छे हैं।
अब अभी अभी फिर से फिर से बात कर रहे हैं आप, फिर से बात कर रहे हैं। मैं आपके श्री श्री रविशंकर, श्री श्री रविशंकर, लाखों लोग उनको भगवान मानते हैं, पता है आपको?
नहीं, वो बेवकूफ़ है।
नहीं, आप नहीं मानते, आप तो मानते नहीं भाई, आप तो कृष्ण के भक्त हैं।
जी सर।
किसके भक्त हैं?
कृष्ण परम पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण।
कृष्ण के भक्त हैं। लेकिन मैंने डिबेट किया श्री श्री रविशंकर, हजारों लोग उसको भगवान मानते। उनने कहा मैंने चार साल की उम्र में भगवत गीता को रट दिया। मेरे डिबेट में एक श्लोक नहीं बोली भगवत गीता के बारे में, चार साल की उम्र में बाय मेमोरी। तो मेरा कहना यह है, आप अगर चाहते हैं मेरे से कोई डिबेट करे तो मैं, मेरा मजमा दस लाख का है, कम से कम दो फीसद तो लेके आओ, बीस हजार। आपके हिंदू में से कोई भी बीस हजार इकट्ठा कर सकता है और मुझसे डिबेट करना चाहता मैं करूंगा बीस हजार वन सिटिंग, बराबर।
नो सर,
और कई हिंदू है, आपके जग्गी वासुदेव, आपके रामदेव बाबा, आपके श्री श्री रविशंकर, उनको मिलियन डॉलर देंगे तो भी नहीं डिबेट करेंगे मेरे साथ। वो तो भूल चूक से कर लिए श्री श्री रविशंकर ने और पछता रहे। मैं आपसे डिबेट करूंगा तो लोग बोलेंगे बच्चे से डिबेट कर रहा है, आप समझे ना।
नो सर,
लेकिन मेरी इल्तिजा है कि आप कुरान मजीद भी पढ़िए। आपके स्वामी प्रभुपाद बोलते ना कुरान पढ़ना हराम है, नहीं बोलते ना?
नहीं बोलते सर।
माशा, तो मेरी इल्तिजा है, मेरी रिक्वेस्ट है, मेरी ख्वाहिश है मेरे भाई से, छोटे भाई से, कि कम से कम आप कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़ो, उसको मानना जरूरी नहीं है, बराबर ना।
चलिए सर, नो, ठीक है।
अभी इतने घंटे आपने दिए, मैंने आपको टाइम दिया, मेरी एक रिक्वेस्ट है, खुले दिल से कुरान मजीद पढ़ो, उसके बाद कोई मजबूरी नहीं, नहीं मानना है मत मानो, आपको कोई जिस तरीके से मैंने भगवत गीता पढ़ा, एक बार नहीं कई बार, और सबसे ज्यादा पसंद मुझे स्वामी प्रभुपदा की भगवत गीता इस्कॉन की है, बराबर ना?
यस, धन्य धन्यवाद सर, thank you, thank you.
तो आप तो कम से कम एक बार पढ़ो कुरान मजीद,
इंशाअल्लाह ज़रूर पढ़ूंगा।
इंशाअल्लाह मैं उसका इंतजार करूंगा इंशाअल्लाह।
Thank you.
जज़ाकल्लाह, अल्लाह आपको हिदायत दे। जज़ाकल्लाह।